Hello friends, Welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम करेंगे रेविट की कोई ट्रिक के बारे में अब कुछ वीडियो बनाएंगे रेविट की ट्रिक क्या-क्या होती है रेविट की बनाएंगे, Max की बनाएंगे, SketchUp की बनाएंगे, हर एक सॉफरे किया आपको ट्रिक्स में शेयर करूँगा जो एक बहुत ही जादा यूसफुल ट्रीक होंगी आपके लिए अगर आप उसे यूस करते हैं अपने प्रोजेक्ट में तो आप बहुत कुछ ऐसी चीज़ें अचीव कर सकते हैं जो अभी तक आपको लगता था कि वह आपके लिए मुश्किल ह तो आज की ट्रिक्स में जो हम करने वाले हैं वह यह है कि मानलों मेरे को वोल पे चार-चार या पाच-पाच फीट तक टाइल्स लगानी होती है और उसके बीच में डोर और विंडो आती है तो वह कटिंग किस तरीके से हम प्रोफेश्टर लेवल पर कर सकते हैं जैसे कि आ अब विंडो है तो कटिंग हो गए हाँ यहां पर यहां पर देख पार्यों कि ऐसे टैंगाने तो यह कटिंग हो गई नुर्मली इस तरीकिए टाइल्स अगर आपको लगानी है डोर आता है तो श्टाइर में टाइल्स लगा सकते हो प्रोफेश्टर लेवल पे तो उसके ब फैमिली से जाके कोई भी मालो एक्स्टरनल दोर मालो यह वाला डोर लिया ओपन यह दोनों डोर क्यों लिए मैंने वह भी बताऊंगा आपको यह मैंने एक डोर यह लगाया और एक लगा देता हूं मैं विंडो यहां पर तो मेरे पास यहां पर इस तरीके से प्रोफाइल करते हैं वरना फैमिली में जाके लगाते हैं फिर यहां से कटिंग करते हैं तो एक बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है और उसके बाद अगर हमें डोर की पोजिशन चेंज करने ही तो फिर उस कटिंग को भी चेंज करो तो उससे बचने के लिए हमारे पास बैस्ट तरीका क का इसको करने का वो बताते हैं तो उसके लिए सबसे पहले में क्या करता हो यहाँ पर दुबारा से वॉल पर जाता हूँ और एक यहाँ पर एडि टाइप पर जाके डूप्लिकेट करता हो और यहां पर लिखता हूँ फैंश, मैंश aiуш माग मैं लिखता ओगे और स्टॉक् दुबारा से मैं यहापे इसे ऑक्राइता हूं। औक्राइं के बाद मैंने इसको हाइट लिए यहापे अनकनेक्टिड किया और मेरे को 4-4 तक चाइए, 5-5 तक चाइए तो मैंने वह हाइट लिए यहाँ पे और इसको कर दिया यह वाला पार्ट आपका cutting में नहीं आया या तो आप individual wall लगाओ यहाँ पे और इस तरीके से अगर cutting करने आपको क्या करना है यहाँ पे इन दोनों wall को मैं आपस में join करणा ठीक है दोनों ही wall है तो इसको join करने के लिए आप modify पे जाओ और यहाँ पे join क्लिक करें और दोनों ही वाल पे क्लिक कर दें तो दोनों यह वाल जोइन हो जाएंगी और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं तो यह आपका space यह आपका space आगया और इस तरीके से आपका विंडोगा space आ गया clear है तो उसके पाद पहले एक बार इस पे material लगाते हैं तो material के लि और वाल कवरिंग टाइल्स यह वाली टाइल्स ले लेता हूं जैसे और इसको मैं ग्राफिक में भी यूज रेंडर एपिरियंस और करके और paint की help से मैं इस पर paint कर देता हूं यह वाला में ठीक है और realistic पे जाके देखूंगा तो आप देखोगे इस तरीके से आपकी टाइल आप इससे benefit क्या हुआ कि अगर आप डॉर को अगर मूव भी करते हो तो वह कटिंग उसके एकोडिंग हो जाएगी इवन आप विंडो को मूव करोगे तो वह कटिंग उसी के एकोडिंग हो जाएगी और जो यह वाला पार्ट है दो डोर मैंने इसके लिए थे यह आपका without frame का डोर है जिसमें आपका बाहर के तरफ यह design बना होता है और यह आपका with frame है तो frame के साथ आया तो इसने यहां तक cutting की और without frame जो आया यहां पर तो इसने बाहर वाले पार्ट को overlap कर दिया same thickness हो गई तो हम क्या करेंगे इसको click करके edit type पे जाके और जो आपके यह thickness है हम इसे थ बना सकते हो और यह बहुत ही अच्छा प्रोफेशनल तरीका करने का था कि आप सभी जंगा पर इस तरीके से आपका आप इवन इसके help से skirting लगा सकते हो तो आशर करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी समझ में आयोगा किस तरीके से यह सब चीज आप कर स अच्छी लगी तो अगर वीडियो चले तो पिस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलें थैंकि आपके सब्सक्तर वीडियो देकिने करें मिलती हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंकिस वाच